SSC MTS की जो है वो नोटिफिकेशन आ चुकी है। आप यहाँ पे देखोगे कि जो last date of form filling है वो क्लियरली मेंशन है कि थर्टी फर्स्ट जुलाई 2024। तो थर्टी फर्स्ट जुलाई तक जो है वो आपको अपना फॉर्म फिलअप कर लेना है और ये Crucial date है, इसको याद भी रखना है ये कि क्योंकि ये जो है वो आगे आपको काम आएगा। अब देखो यहाँ पे जो इस वीडियो में जो है वो मैं बात करने वाला हूँ इंट्रोडक्शन के बारे में, जो मैंने आपको बता दिया है। Crucial date वो भी मैंने आपको बता दिया है। जो last date of form filling होती है उसी को Crucial date कहते हैं। तो यानी कि थर्टी फर्स्ट जुलाई 2024 ये आपकी Crucial date है। आपकी सर्टिफिकेट की वैलिडिटी क्या है ये भी मैं डिस्कस करूँगा, कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन और फॉर्मेट कैसा हो आपका सर्टिफिकेट का होना चाहिए। अगर आपके पास सर्टिफिकेट नहीं है तो आप कैसे बनवा सकते हो, एक वैलिड सर्टिफिकेट नहीं होने पे क्या प्रॉब्लम हो सकती है, कुछ प्रोविजनल और क्लियर का खेल और स्टेट एंड सेंट्रल गवर्नमेंट की क्या बातें हैं और कुछ bonus tips. So watch this video till end ताकि आपको जो भी क्वेरी होगी वो सारी इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगी। तो देखो ये जो एसएससी की ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, इसमें अगर आप देखोगे कि यहाँ पे जो है वो क्लियरली मेंशन है क्लॉज सेवन पॉइंट सेवन पॉइंट फोर में आप देखोगे तो अगर आप जो है वो EWS कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपका जो सर्टिफिकेट है वो thirty first, thirty first of July 2024 से पहले बना होना चाहिए। अगर आपका सर्टिफिकेट थर्टी फर्स्ट के बाद बनना होता है तो आपको जो है वो reservation का benefit नहीं मिलेगा। तो आपको जो है वो सर्टिफिकेट फर्स्ट अप्रैल के बाद बनवाना है और थर्टी फर्स्ट जुलाई के पहले। तो मैं आपको अगर क्लियरली बता दूं मीन्स शॉर्ट में, तो देखो आपका जो सर्टिफिकेट है वो एक अप्रैल 2024 के बाद बना होना चाहिए और इकतीस सात दो हज़ार चौबीस से पहले बना होना चाहिए। इसमें जो वैलिड ईयर है आपका सर्टिफिकेट पे 2024 से 2025 लिखा होना चाहिए और जो फाइनेंशियल ईयर है वो 2023 से 2024 लिखा होना चाहिए। तो ये आपको कहाँ मिलेगा, तो आप देखो कि ये जो सर्टिफिकेट का फॉर्म
और इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपको देना चाहूँगा कि अगर आप जो है वो स्टूडेंट हो या फिर वर्किंग प्रोफेशनल हो तो आप जो है वो Acharya Prashant की वीडियोस देख सकते हो, काफ़ी आपके लिए हेल्पफुल होगी। और अगर आपके लाइफ में भी प्रॉब्लम्स है और अगर आप उसको सटीक सॉल्यूशन नहीं मिल पा रहा है तो आप इनके वीडियोस देख के आपको काफ़ी क्लैरिटी आएगी। आप इनके ऐप पे भी जा सकते हो, Acharya Prashant ऐप जो है वो गूगल प्ले स्टोर में आप देखोगे तो आपको मिल जाएगा। इनके चैनल पर आप देखोगे तो लगभग जो है वो फौ-, चार करोड़ से ज़्यादा लोग जो है वो जुड़ चुके हैं और इनकी जो वीडियोज़ होती है वो डे टू डे लाइफ से रिलेटेड होती है, जो कि काफ़ी जो है वो आपको इंसाइटफुल एजुकेशन यहाँ पे मिलता है। तो आप जो है वो इनकी वीडियोस और ऐप को एक बार ज़रूर देखना, नाम याद जरूर कर लो, Acharya Prashant.
होता है, एक पेज का ऐसा सर्टिफिकेट का फॉर्मेट होता है, ऐसे ही फॉर्मेट पे आपका सर्टिफिकेट बना होगा तो आपका सर्टिफिकेट हंड्रेड परसेंट एक्सेप्टेबल होगा। इसमें देखोगे कि यहाँ पे जो है वो वैलिड ईयर का जो यहाँ पे लिखा रहता है तो इसमें 2024 से लेकर 2025 लिखा होना चाहिए और जो फाइनेंशियल ईयर है यहाँ पे आपका 2023 से लेकर 2024 लिखा होना चाहिए। यही जो है वो आपके सर्टिफिकेट में होना चाहिए और जो ये डेट है ये फर्स्ट अप्रैल 2024 के बाद का होना चाहिए। ओके, इसके बाद का आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए और Crucial date से पहले। आपका सर्टिफिकेट अगर नहीं पता है कि सर्टिफिकेट कैसे बनता है तो इसके रिगार्डिंग मैंने बहुत ही डिटेल वीडियो बनाया हुआ है, तो आप चाहे तो उस वीडियो को जाके देख सकते हो, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। अब देखो एक जो है वो सर्टिफिकेट का यहाँ पे मैंने आपको दिखाया हुआ है कि कैसा सर्टिफिकेट होता है, तो ऐसा ही कुछ सर्टिफिकेट आपको भी बनवाना है। ये सर्टिफिकेट पुराना है लेकिन ऐसा ही एक पेज का आपका सर्टिफिकेट बनता है। और अगर आपको नहीं पता है कि सर्टिफिकेट कैसे बनवाना है तो उसके रिगार्डिंग मैंने वीडियो बना दिया है, आप उसे देख सकते हो। अब देखो इसमें जो हमने बातें ली थी कि क्या क्या इस वीडियो में मैं डिस्कस करूँगा, तो इंट्रोडक्शन मैंने आपको बता दिया है। Introduction, crucial date, last date of form filling होती है। वैलिडिटी, आपकी EWS की वैलिडिटी जो है वो एक फाइनेंशियल ईयर होती है, यानी कि 1 अप्रैल 2024 से लेकर 31 मार्च 2025 तक सर्टिफिकेट आपका वैलिड होता है। कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन और कुछ फॉर्मेट जो है वो मैंने आपको दिखा दिया है कि सर्टिफिकेट का फॉर्मेट कैसा होता है। सर्टिफिकेट अगर नहीं बनवाना आपको पता है तो उसके रिगार्डिंग मैंने वीडियो बना दिया है, आप जाके देख सकते हो। इसके लिए आप सीओ सर्कल ऑफिस में या फिर ब्लॉक में या फिर आप तहसील में अप्लाई कर सकते हो ताकि आपका सर्टिफिकेट बन जाए। अगर आपका सर्टिफिकेट वैलिड नहीं होता है तो आपका जो है वो कैंडिडेचर कैंसिल हो जाएगा और आप जो है वो जॉब से हाथ धो बैठोगे। प्रोविजनल और सेंट्रल, प्रोविजनल और क्लियर का क्या खेल होता है कि जब आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होती है तो अगर आपके पास सर्टिफिकेट वैलिड नहीं होता है तो आपको कुछ समय दिया जाता है कि आप अपना सर्टिफिकेट में सुधार कर लो, और अगर आप सुधार नहीं करते हो तो फिर आपकी जो है वो सीट कैंसिल कर दी जाती है। स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट का कुछ खेल ऐसा है कि सर्टिफिकेट जो है वो EWS के लिए तो ये ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है, लेकिन अदर्स के लिए जैसे कि अगर OBC की बात करें SC ST में तो कई बार जो है फॉर्मेट चेंज हो जा, हो जाती है। तो EWS का तो फॉर्मेट चेंज नहीं होता है, इसलिए जो है वो आपको EWS में कोई ज़्यादा इशू नहीं है। लेकिन अगर आप SC ST या OBC रहते तो उसमें आपको प्रॉब्लम हो सकती थी, तो <clears throat> यहाँ पे आपको कोई भी वैसा इशू नहीं आएगा। तो ये जो है वो कुछ बातें आपको याद रखनी है। इस प, ये आपके सर्टिफिकेट पे अगर मैच कर रहा है तो आपको ज़्यादा टेंशन लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। और याद रखना है कि आपका जो सर्टिफिकेट है उसमें नेम और एड्रेस ये सभी जो है वो सही हो, वरना बाद में अगर आपकी कुछ भी गलत होती है तो फिर प्रॉब्लम हो सकता है। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो वही सब चीज़ें भी लिखी भी हुई हैं। ओके, सो आपको जो है वो ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, यही मैंने आपको समझा दिया है। यहाँ पे जो है वो फाइनेंशियल ईयर मैंने आपको पहले भी बता दिया था कि 2023 से 2024 रहेगी और जो और ये जो है वो वैलिड ईयर रहेगा। ओके, तो इसी issued on the basis of financial year. तो आपको इनकम सर्टिफिकेट ये सभी रिक्वायर्ड नहीं है, लेकिन आपको फाइनेंशियल ये जो लिखा रहता है कि EWS economically weaker section के लिए, तो उसके लिए आपको जो है वो इनकम एंड एसेट सर्टिफिकेट, वो जो फॉर्मेट मैंने आपको दिखाया था वैसे फॉर्मेट पे ही सर्टिफिकेट बनेगा। अगर आपकी कोई क्वेरी होती है तो आप कमेंट में कमेंट, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना।
SSC MTS की प्रिपरेशन के लिए आप जो है वो यहाँ पे टेस्ट सीरीज़ अटेम्प्ट कर सकते हो टेस्ट बुक ऐप से। यहाँ पे जो है वो टोटल आपको 692 टोटल टेस्ट देखने को मिल रहे हैं और ये इंग्लिश और हिंदी दोनों में है। और यहाँ पे जो है वो आपके लिए देख सकते हो कि अच्छा खासा इन्वायरमेंट देखने को मिलेगा। अराउंड 1,26,000 स्टूडेंट्स यहाँ पे प्रिपरेशन करते रहते हैं। तो आप जो है वो एक कॉम्पिटिटिव इन्वायरमेंट में आप प्रिपरेशन कर पाओगे। इसमें जो है वो टेस्ट सीरीज़ में आपको क्या क्या मिलता है तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि चैप्टर वाइज टेस्ट तो आपको मिल ही रहा है, साथ ही जो है वो subject wise test, sectional test और फुल टेस्ट जो है वो अभी 16 दिखाई दे रही है, लेकिन बाद में ये इंक्रीज हो जाएगी। वहीं अगर मैं बात करूँ कि टोटल टेस्ट की, तो आप देख सकते हो कि प्रीवियस ईयर पेपर्स भी यहाँ पे इंक्लूडेड है। प्रीवियस ईयर पेपर्स की अगर मैं नंबर बताऊं तो देखो प्रीवियस ईयर पेपर्स के लिए आप देखोगे कि टोटल जो है वो 158 PYCT लिखा हुआ है और प्रीवियस ईयर पेपर टोटल 252 टेस्ट लिखा हुआ है। और ये 2023, 2022, 2021 और पीछे जितने भी सारे एग्जामिनेशन हुए हैं सभी का प्रीवियस ईयर पेपर्स आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो काफ़ी यहाँ पे अच्छा है आपके लिए टेस्ट बुक ऐप से। आप इसका लैपटॉप पे भी जो है वो टेस्ट सीरीज दे सकते हो और साथ ही में जो है वो आप इसे फ़ोन में भी दे सकते हो। और यहाँ पे आप एसएससी की जितनी एग्जामिनेशंस होती है उन सभी एग्जामिनेशंस की प्रिपरेशन कर सकते हो एक बार इसका जो है वो सब्सक्रिप्शन लेकर। तो इसकी जो पास की प्राइसिंग होती है वो मैं अगर आपको बता दूं तो टेस्ट सीरीज़ देने के लिए आपको इसका पास परचेज करना पड़ेगा और इसमें जो है वो लाइफ टाइम 3 इयर्स का पास आपको मिलता है सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी नाइन रुपीज़ में। इसकी प्राइसिंग चेंज होते रहती है, लेकिन मैं आपको एक कूपन कोड दे देता हूँ जिसको अप्लाई करने के बाद आपको और भी डिस्काउंट मिल जाएगा। कूपन कोड है JBYY16। इस कूपन कोड को आप अप्लाई कर दोगे तो आपको जो है वो फ्लैट टेन टू ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट देखने को मिलेगा और फिर आप अपना जो है वो पास परचेज कर सकते हो। पास परचेज करने के बाद आप SSC, banking, teaching, civil services, railway जितनी भी एग्जामिनेशन है सभी के लिए टेस्ट सीरीज दे सकते हो एक बार पास परचेज कर कर। तो आप जो है वो कूपन कोड को अप्लाई करें और पास परचेज करने के बाद अपना सब्सक्रिप्शन एक्टिव करके तैयारी कर सकते हैं।